So hello and welcome back everyone, wishing you a very very happy Mahashivratri. आज हम लोग JIGL करने वाले हैं, ठीक है। तो JIGL का ये थर्ड वीडियो होगा। थर्ड वीडियो में हम लोग शॉर्ट नोट्स डिस्कस करने वाले हैं। तो शॉर्ट नोट्स में क्या देखेंगे हम लोग आज? आज हम लोग देखेंगे Austin command theory of law. पहला टॉपिक होगा अपना Austin command theory of law. Sir ये कैसे आते हैं एग्जाम में? सर ये आता है? सर आप पक्का हो ना? सर आता है। तो पास्ट ईयर के कोई भी ईयर का, कोई भी टर्म का, ठीक है, क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो। ये जो है बहुत बार आ चुका है शॉर्ट नोट्स। और शॉर्ट नोट्स जो रहता है ना, ये जो पांच, पांच शॉर्ट नोट्स है इस चैप्टर वन से, ये बार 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 आता ही रहता है। तो you can not skip this short notes, it's very very important and I give you a hundred and ten percent guarantee it is going to come in your examination. So not wasting further time, let's go into it. Austin command theory of law. तो भैया ये ऑस्टिन कौन है, ऑस्टिन करता क्या है सर, इसका काम क्या है ऑस्टिन का? ऑस्टिन का ना हम लोग एक थोड़ा पीछे चलते हैं और ऑस्टिन का बायोडाटा जान लेते हैं पहले। ये बेटा है जॉन ऑस्टिन, जॉन सीना नहीं, जॉन सीना का छोटा भाई जॉन ऑस्टिन, एक्चुअली बड़ा भाई होगा जॉन ऑस्टिन, ठीक है, क्योंकि ये बहुत साल पहले आया था जॉन ऑस्टिन, ठीक है। तो कभी अगर भूल गए कि जॉन ऑस्टिन क्या है तो याद रखना जॉन ऑस्टिन जॉन सीना का बड़ा भाई है। और जॉन सीना कहाँ से बिलोंग करता है? अमेरिका। अमेरिका में क्या चलता है? इंग्लिश। तो ये जो जॉन ऑस्टिन है ना, वो एक थ्योरिस्ट है इंग्लिश के ऊपर, वो एक इंग्लिश लीगल थ्योरिस्ट है, ठीक है। भूलोगे ये चीज नहीं भूल पाओगे, जॉन सीना बोल दिया ना अभी, नहीं भूल पाओगे। John Austin a noted English legal theorist, वो एक थ्योरिस्ट है। सर ये थ्योरिस्ट कौन होते हैं सर? थ्योरिस्ट वो होते हैं जो थ्योरी के साथ, ठीक है, थ्योरी के साथ रिलेटेड रखते हैं, रिलेटेड रहते हैं। वो लोग थ्योरी लिखते हैं किसी भी टॉपिक के ऊपर, किसी भी चीज के ऊपर, उनको हम लोग कहते हैं थ्योरिस्ट, ठीक है। Was the first occupant of the chair of jurisprudence. अच्छा भैया, ये जो जॉन ऑस्टिन है ना, वो पहला बंदा था जिसने ज्यूरिस्प्रूडेंस के कुर्सी के ऊपर बैठा। सर क्या मजाक कर रहे हो, ज्यूरिस्प्रूडेंस के कुर्सी के ऊपर बैठा? हाँ भैया सही में बता रहे। एक यूनिवर्सिटी था लंदन में, ठीक है, लंदन में क्या है, एक यूनिवर्सिटी है, ठीक है। उस यूनिवर्सिटी में एक चेयर रखा जाता था जिसका नाम होता है ज्यूरिस्प्रूडेंस, चेयर ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस। अभी चेयर ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस मतलब क्या होता है? हम्म, ज्यूरिस्प्रूडेंस मतलब क्या होता है?
ज्यूरिस्प्रूडेंस का मतलब होता है, देखो ज्यूरिस का मतलब क्या होता है? Law. प्रूडेंस का मतलब क्या होता है? नॉलेज। तो law का जिसके पास सबसे महान नॉलेज था उस बंदे को law के चेयर के ऊपर बैठाया जाता था। वो बंदा कौन बनता है? जॉन सीना का बड़ा भाई John Austin. John Austin a noted English legal theorist. वो क्या करता था, काम धाम क्या करता था वो? वो एक लीगल इंग्लिश लीगल थ्योरिस्ट था। और वो इतना फेमस क्यों हुआ? क्योंकि वो पहला बंदा था जिसने ज्यूरिस्प्रूडेंस के कुर्सी के ऊपर बैठा। कहाँ था सर ये कुर्सी? ये कुर्सी था तुम्हारा यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन में, ठीक है, लंदन का एक यूनिवर्सिटी है, उस कुर्सी के ऊपर बैठा। नाउ ऑस्टिन किस कारण जाना जाता था? Austin was known for the command theory of law. अच्छा भैया, उसने एक थ्योरी लिखा किसके ऊपर? Law के ऊपर। अच्छा, नाम क्या था उस थ्योरी का? कमांड थ्योरी ऑफ law, ठीक है। इजी है ये पार्ट, भूल जाओगे ऑस्टिन को, जॉन ऑस्टिन को भूल जाओगे, नहीं भूलोगे ना एग्जाम में ना, बस ऑस्टिन दे देगा, Austin command theory of law के ऊपर लिख डालो। तो आपको जॉन ऑस्टिन को याद करना है, मतलब जॉन सीना को याद कर लेना, जॉन ऑस्टिन अपने आप याद आ जाएगा। उसका बड़ा भाई था जॉन ऑस्टिन, क्या करता था काम? वो एक इंग्लिश लीगल थ्योरिस्ट था। अच्छा सर, तो वो इतना फेमस क्यों हुआ? फेमस क्योंकि इसलिए हुआ वो, वो सबसे पहले, वो सबसे पहले लंदन के यूनिवर्सिटी में एक चेयर था जिसका नाम था ज्यूरिस्प्रूडेंस, चेयर ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस। उसके ऊपर सबसे पहला बंदा था जिसने अपनी तशरीफ रखा था कुर्सी के ऊपर, वो सबसे पहला बंदा था। क्लियर है? और ऑस्टिन किसके लिए जाना जाता था, सबसे ज्यादा फेमस क्यों था? क्योंकि देखो भैया है तो वो एक थ्योरिस्ट, तो उसने थ्योरी लिखा किसके ऊपर? Law के ऊपर, कमांड थ्योरी ऑफ law. तो कमांड थ्योरी ऑफ law आएगा तो सीधा ऑस्टिन क्या करता था, वो थ्योरिस्ट था, ठीक है, ऐसे करके लिख डालना है, ओके ना। मैंने एक लिंक बना दिया। अभी अकॉर्डिंग टू ऑस्टिन, ऑस्टिन क्या कहता था वो सुन ले एक बार, बहुत महान आदमी था। देखो Austin to According to Austin law is the command of sovereign that is backed by sanction. अच्छा भैया, कमांड ऑफ सॉवरेन मतलब देखो जॉन ऑस्टिन ने बोला कि ये जो law, ये जो कमांड है ना, law क्या है? Law है एक command of the sovereign. Sovereign मतलब यहाँ पे सॉवरेन का मतलब होता है कंट्री, ठीक है, इंडिपेंडेंट कंट्री को कहते हैं हम लोग सॉवरेन, ठीक है ना। नाउ सॉवरेन, तो law क्या है? Law एक कमांड है। किसका कमांड है? Austin's law, according to Austin's law is the command of sovereign, ठीक है। कमांड है किसका? कंट्री का, इंडिपेंडेंट कंट्री का कमांड है। क्या कमांड है? Law that is backed by sanction. और उसको मदद कौन कर रहा है law को लागू करने के लिए? कौन मदद कर रहा है? सैंक्शन मदद कर रहा है। मतलब सर थोड़ा थोड़ा डिटेल में समझाओगे? देखो ऑस्टिन के हिसाब से क्या है law? Law एक कमांड है। किसका कमांड है? किसने दिया ये कमांड? ये कमांड दिया सॉवरेन नेशन ने, ठीक है। सॉवरेन मतलब इंडिपेंडेंट नेशन ने कमांड दिया। अभी कमांड तो दे दिया, तो कमांड देने के बाद उसको बैक्ट कौन कर रहा है? बैक्ट मतलब उसको सपोर्ट कौन कर रहा है, किसको सपोर्ट कर रहा है, इस कमांड को सपोर्ट क्या कर रहा है? अगर मैं आपको बोलूं कि राज पकड़ लो, मेरा छोटा भाई राज, ठीक है, मैंने उसको बोला राज मेरे लिए एक ग्लास पानी ला दे। उसने बोला नहीं भैया खुद जाओ, खुद जाके ले लो। तो मैंने उसको बोला अगर तू मेरे लिए पानी नहीं लाएगा तो मैं तुझको कंप्यूटर चलाने नहीं दूंगा, ठीक है। मैं कौन हूं? मैं कौन हूं? मैं हूं इंडिपेंडेंट नेशन, मतलब सॉवरेन। तो मैंने क्या दिया मेरे भाई को? कमांड। और कमांड दिया, क्या कमांड दिया? पानी लाने बोला। उसने क्या बोला? नहीं लाएगा। मैंने क्या बोला? मैंने सैंक्शन ठोक दिया उसके ऊपर, मैंने पनिशमेंट ठोक दिया उसके ऊपर, ठीक है। बैक्ट क्या कर रहा है? मेरा जो कमांड है उसको बैक्ट कौन कर रहा है? मेरा पनिशमेंट, मेरा सैंक्शन बैक्ट कर रहा है, isn't it? Backed by sanction मतलब अगर तू पानी नहीं लाएगा तो कंप्यूटर चलाने नहीं दूंगा, खत्म सब बात, गेम खेलने नहीं दूंगा, यही बात है, ठीक है। According to the Austin's law is the command of sovereign that is backed by sanction. Austin has propagated that law is a command which imposes a duty. Okay, Austin ने क्या बताया? प्रोपोगेटेड मतलब बताया, एक ब्रांच, एक वे, एक तरीका, ठीक है, बताया। क्या बताया कि law is a command. Law क्या है? Law एक कमांड है जो कि विच इम्पोजेस अ ड्यूटी, जो एक ड्यूटी देता है। Law का, law क्या देता है? Law एक कमांड है, और कमांड क्या चीज का कमांड है? एक ड्यूटी का कमांड होता है, ठीक है। And the failure to fulfil the duty, और अगर आप फेलियर हो गए उस ड्यूटी को करने में तो क्या हो जाएगा? मीट विथ सैंक्शन, मतलब पनिशमेंट। देखो मैंने पनिशमेंट लिख भी दिया। तो अगर law क्या है? Law एक कमांड है, ठीक है, कमांड है। किस टाइप का कमांड है? ये एक ड्यूटी का कमांड है। मैंने मेरे भाई को ड्यूटी दिया कि तू पानी ला, ठीक है। तो अगर वो फेल हो गया तो मैंने क्या बोला? कंप्यूटर चलाने नहीं दूंगा, गेम खेलने नहीं दूंगा। तो and the failure to fulfil the duty, अगर उसने पानी नहीं लाया तो the failure to fulfil the duty meet with sanction, तो वो सैंक्शन को फेस करना पड़ेगा, उसको पनिशमेंट फेस करना पड़ेगा, ठीक है। क्लियर है? इससे आसान तरीके से तो भाई कोई समझा नहीं पाएगा। बहुत अच्छे से समझ जाओ ये चीज। अगर अंदर में नहीं घुसा तो घुसेर दो ये चीज। क्यों बताओ, इसको पढ़ना नहीं है भाई। और ये 110% है। ये सब जो शॉर्ट नोट्स है ना, देखो Roscoe Pound theory of law सब आने वाला है एग्जाम्स में, सब आएगा एग्जाम्स में। तो क्या करना है सर, अगर नहीं पढ़े तो समझ लो ये चीज, समझ लो ऑस्टिन क्या कहता है भैया, ऑस्टिन कौन है, वो करता क्या है, एक बार अंदर में घुसेर लेना ये चीज। कोई आपको पूछे कि आपका नाम क्या है, आप भूल जाते हो? नहीं भूलते हो ना, तो वही से ऐसे ही याद करना ये चीज।
ऑस्टिन कमांड को ऐसे याद करना है, ठीक है। और अच्छे से समझ लिए, एक कैरेक्टर बना दो दिमाग में कि हाँ ऑस्टिन जॉनसन का बड़ा भाई था ऑस्टिन, ऐसा ऐसा था, तो वो लिखना एग्जाम में। मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, यही याद आने वाला है, जॉन सीना को ही याद करने वाले हो तुम एग्जाम के टाइम पे, और कुछ याद नहीं आने वाला। तो इसीलिए अच्छे से समझो ये चीज, अंदर घुसेर दो। Words, important words, propagated, sovereign, ठीक है, कमांड, ठीक है, बैक्ड बाय सैंक्शन, ये सब बहुत भारी भारी वर्ड्स है जो आपको लिखना पड़ेगा, तो इसका मीनिंग समझना बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो मीनिंग अच्छे से समझ लो और अपने आप ही बना लेना आंसर, ठीक है। कैसे बनाना है पूरा बना के दिया, ये कॉपी करो, लिखो, मेमोराइज करो, सीखो, अंडरस्टैंड करो, रिवाइज करो, फिर एग्जाम में जाओ एग्जाम देने, ठीक है। तो कंटिन्यू करते हैं इसका। Thus, the command theory of law has three main features. अच्छा, कमांड थ्योरी का तीन मेन फीचर है, क्या क्या है? It is a command. अच्छा, ये कमांड है, सबको पता है भाई ये कमांड है। It is a command, it is given by a sovereign authority, मतलब एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी, एक नेशन, एक नेशन देता है ये कमांड, ठीक है। और कमांड को सपोर्ट कौन करता है, बैक्ट कौन करता है? It is, it has a sanction behind it, मतलब अगर तुम कमांड को फॉलो नहीं किया तो सैंक्शन लगा देंगे आपके ऊपर, आपको पनिशमेंट दे देंगे। ये तीन कैरेक्टरिस्टिक्स है, या फिर तुम फीचर्स बता लो, ठीक है। किसका? Command theory of law. कौन लिखा है command theory of law? Austin ने लिखा है command theory of law. Sir इतना लिखने में हो जाएगा? बहुत है, इतना बहुत है, पढ़ो अच्छे से, एग्जाम में लिखना, फुल मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट देख ले हम लोग Roscoe Pound theory of law. Roscoe Pound, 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 ठीक है, डॉलर नहीं है, पाउंड है, रुपीस नहीं है, पाउंड है। किसका पाउंड है? रॉस्को का पाउंड है। अच्छा, तो सर रॉस्को को कैसे याद रखे? अरे यार ये कौन था? ऑस्टिन कौन था? थ्योरिस्ट था ना, रॉस्को स्कॉलर है भैया। सर ये थ्योरिस्ट और स्कॉलर क्या है सर, डिफरेंस थोड़ा बता देंगे? थ्योरिस्ट कौन है? He is related with theory. और स्कॉलर कौन होता है? एक स्पेशलिस्ट बंदा होता है, ठीक है। स्कॉलर कौन होता है? एक स्पेशलिस्ट बंदा होता है किसी भी फील्ड में, ठीक है, वो होता है स्कॉलर। ओके, अच्छा ऑस्टिन कहाँ से बिलोंग करता था? अमेरिका। हाँ, जॉन सीना का बड़ा भाई अमेरिका, तो वो अमेरिका से बिलोंग करता था, ठीक है। लेकिन वहां पे लिखना नहीं है ये चीज, तो यहाँ पे लिखना है, ठीक है। Roscoe Pound a distinguished American legal scholar, वो एक अमेरिकन था। रॉस्को पाउंड एक अमेरिकन था। क्या ऑस्टिन अमेरिकन था? क्या ऑस्टिन अमेरिकन था? पता नहीं सर। ऑस्टिन अमेरिकन था? नहीं यार, वो अमेरिकन नहीं था, वो इंग्लिश था। इंग्लिश और अमेरिकन में डिफरेंस क्या है सर? इंग्लिश इंग्लैंड का बंदा होता है, ठीक है। इंग्लिश जो है ना वो इंग्लैंड का बंदा होता है, वो अमेरिका नहीं होता है, अमेरिकन नहीं होता है। तो अमेरिकन डिफरेंट होता है। तो सर आपने बताया जॉन सीना का बड़ा भाई, हाँ सौतीला भाई है ना भैया, वो कजन वजन होगा, वो इंग्लैंड में एक जन्म लिया और एक जन्म लिया अमेरिका में, ठीक है। तो Austin, John Austin is from England that. और जो है यहाँ पे रॉस्को पाउंड, वो कौन है भैया मेरे?
वो कौन है भैया मेरे? वो है अमेरिकन स्कॉलर, ठीक है, दोनों भाई भाई। तो रॉस्को पाउंड कहाँ का है बंदा? अमेरिकन लीगल स्कॉलर है वो, ओके। तो वो कौन था? Was a leading jurist of twenty century. अच्छा भैया, वो एक ज्यूरिस्ट था, ज्यूरिस्ट था, ज्यू नहीं था, ये ज्यू वाला ज्यू नहीं है, ये ज्यूरिस्ट है, ठीक है, ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी। मतलब कौन है ज्यूरिस्ट? ज्यूरिस्ट कौन है पता नहीं है आपको? ज्यूरी पता नहीं क्या भैया? ज्यूरी कौन होते हैं? कौन होते हैं? जजेस को हम लोग ज्यूरी कहते हैं ना, तो वो he was a jurist, leading jurist of twentieth century and was one of the biggest proponent of sociological jurisprudence, giving special importance to taking into accounts of social facts in making interpretations and applications of law. तो ये बंदा ना थोड़ा सोशल, सोशल वर्क बहुत ज्यादा करता था, वो सोशली बहुत डि-, मतलब डिराइव्ड था। वो बंदे का जो थिंकिंग है ना सब सोशल होके निकलता था। सोशल मतलब फेसबुक नहीं, सोसाइटी, ठीक है, सोसाइटी, सोशियोलॉजिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस, उसका जो मेन ऑब्जेक्ट था, प्रोपोगंडा था उसका, वो था सोशियोलॉजिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस, ठीक है, giving special importance, taking into accounts social facts. तो सोशली क्या होता था, सोशली क्या होता था, उसका फैक्ट्स निकाल के, उसका फैक्ट्स निकाल के वो जजमेंट देता था, वो अप्लाई करता था law, ठीक है, वो सब इंटरप्रेट करता था, वो सोश-, वो सोशली सब कुछ लेता था, सब कुछ सोशली वो रिलेट करता था। कितना मस्त आदमी है ना ये रॉस्को पाउंड, है कि नहीं सर? ये Austin command theory of law से क्या डिफरेंस है इसका रॉस्को पाउंड का? देखो, रॉस्को पाउंड सोशली जाता था पूरा, वो सोशियोलॉजिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस था, ठीक है। और ये क्या था, वो तो सबसे पहला बंदा था जिसने ज्यूरिस्प्रूडेंस के यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन का ज्यूरिस्प्रूडेंस जो है वहां पे वो बैठा था, ठीक है, चेयर ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस में बैठा था। लेकिन एक बात पता है आपको, ऑस्टिन जो है ना वो सोशियोलॉजिकली वो नहीं बोलता था कुछ भी, ठीक है। ऑस्टिन को बस पता है कि भाई एक इंडिपेंडेंट कंट्री होना चाहिए, ठीक है, और वो जो कमांड है तो वो कमांड दे देगा। कमांड क्या होगा, law का कमांड होगा, और कमांड अगर नहीं फॉलो कर पाए तो क्या मिल जाएगा, सैंक्शन। सैंक्शन मतलब क्या होता है भैया, पनिशमेंट मिल जाएगा। ये किसने बताया, जॉन ऑस्टिन ने बताया। और रॉस्को पाउंड ने क्या बताया हमें, रॉस्को पाउंड ने बताया देखो मैं तो थोड़ा डिफरेंट हूँ, मैं जॉन ऑस्टिन से डिफरेंट हूँ, मैं ना देखो सोशियोलॉजिकली जाता हूँ, हर, हर कुछ, हर कुछ, हर कुछ डिसीजन जो लेता हूँ ना मैं, वो पूरा सोशियोलॉजिकली डिसीजन लेता हूँ। Okay, sociological jurisprudence giving special importance, किसको स्पेशल इंपॉर्टेंस देता था, special importance to take into account of social facts. तो सोशली, सोशली जो फैक्ट्स रहते थे ना कि हाँ सोसाइटी में ये फैक्ट्स चलता है, उसको मद्देनजर रखते हुए वो डिसीजन देता था। Keeping in mind those facts he used to give the decision. Who used to give such decision?
The decisions is given by Roscoe Pound. ठीक है, how does he give the decision? Keeping the sociological aspect into his mind, he used to give the decisions. Okay, or he used to interpret, or he used to make applicable of the laws. ठीक है, so this is a great guy, Roscoe Pound बहुत बढ़िया बंदा है, राइट? समझ में आ गया। अभी क्या बताया रॉस्को पाउंड ने फर्दर देखो, देखो ये रॉस्को पाउंड ने बताया कि Roscoe Pound drew a similarity between the task of a lawyer and an engineer. Roscoe Pound ने क्या बताया कि एक लॉयर जो होता है, एक इंजीनियर जो होता है, दोनों सेम है, उनका जो टास्क है ना वो सेम है। सर कैसे, सर कैसे लॉयर और इंजीनियर सेम कैसे हुए सर? देखो मैं बताता हूँ। अकॉर्डिंग टू रॉस्को पाउंड, कितना बढ़िया बंदा है। देखो रॉस्को पाउंड ने क्या बताया, उसने सिमिलरली बताया, मतलब उसने सिमिलर, उसने सिमिलैरिटी दिखाया। किस मतलब सिमिलरिटी मतलब मिलता जुलता चीज दिखाया। सर कौन किससे मिलता है? एक इंजीनियर और लॉयर का जो टास्क होता है, काम होता है, वो मिलता जुलता है। किसने बताया सर ये चीज? रॉस्को पाउंड ने बताया। Roscoe Pound drew a similarity between the task of a lawyer and an engineer and gave his theory of social engineering. तो उसने फिर एक थ्योरी बनाया जिसका नाम आया सोशल इंजीनियरिंग। ठीक है, अभी सोशल इंजीनियरिंग क्या है? The goal of this theory, ये क्या है सर ये चीज, इस थ्योरी का गोल क्या है, ये थ्योरी लाया क्यों गया है? The goal of this theory was to build such a structure of society where the satisfaction of maximum of wants, ठीक है, जहां पे सेटिस्फैक्शन हो मैक्सिमम ऑफ वांट्स का मतलब आपके चाह का, आपके चाह का, आप जो चाहते हो उसका मैक्सिमम टू मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन हो, आप सेटिस्फाई रहो। किस चीज का चाहना सर? लंबोर्गिनी चाहता हूं मैं, ऑडी चाहता हूं मैं, वैसा नहीं। कानून के, कानून के हिसाब से, कानून से, गवर्नमेंट से जो आपका चाह रहता है कि गवर्नमेंट मुझको देखेगा, गवर्नमेंट सही में जजमेंट देगा, गवर्नमेंट सब कुछ करेगा अच्छे तरीके से, लॉ के हिसाब से जो चाहना है ना, उस चाहने का तुम्हारा मैक्सिमम टू मैक्सिमम फुलफिलमेंट हो। कैसे फुलफिलमेंट होगा? Where the satisfaction of maximum of wants was achieved, achieve कर पाओ आप with the minimum of friction and waste. Minimum से मिनिमम फ्रिक्शन लगा के, फ्रिक्शन मतलब क्या? मतलब आप ज्यादा दिक्कत ना करके, आप ज्यादा दिक्कत ना करके मैक्सिमम आउटपुट ले पाए। किससे ले पाओ? लॉ से ले पाओ। ठीक है, सच सोसाइटी अकॉर्डिंग टू, अच्छा, such society according to Roscoe Pound would be an efficient society. वैसा सोसाइटी जहां पे आप मैक्सिमम मैक्सिमम आउटपुट निकाल पाओ मिनिमम फ्रिक्शन से, मतलब मैक्सिमम आप आपका जो वांट्स है वो आप सेटिस्फाई हो पाओ मैक्सिमम टू मैक्सिमम, कम दिक्कतें होके, कम दिक्कतें का सामना करने के बाद आप वो ले पाओ मजा law से, law से आप लाभ उठा पाओ। वो सोसाइटी होता है सबसे ब्रिलियंट सोसाइटी, वो एक एफिशिएंट सोसाइटी होता है according to whom, Roscoe Pound. Roscoe Pound ने बताया यहाँ पे, ठीक है। तो एक बार फिर से देख ले इस महाजन का बात, सुन ले एक बार क्या बताया। रॉस्को पाउंड कौन था? वो अमेरिकन का था, वो एक अमेरिकन है भैया। रॉस्को पाउंड कौन है? रॉस्को पाउंड एक अमेरिकन है, वो एक लीगल स्कॉलर है, मतलब वो स्पेशलिटी, स्पेशलिस्ट है, ठीक है। वो एक जूरिस्ट था, किस सेंचुरी का जूरिस्ट था? ट्वेंटीथ सेंचुरी का जूरिस्ट था वो, ठीक है। तो वो जो है ना, वो जो डिसीजन देता था या फिर वो law इंटरप्रेट करता था, उसका तरीका अलग था। वो सोशली समझता था सब कुछ, वो सोशली वो सब कुछ थिंकिंग उसका पूरा सोशल पर्सपेक्टिव से होके गुजरता था, ठीक है। तो सोशली अगर वो एप्लीकेबल हो, वो अच्छे से हो, वो सेंस बना रहा है वो law, तो वो अप्लाई करता था। अगर उसके हिसाब से वो सोशली ना हो तो वो अप्लाई नहीं करता था। तो रॉस्को पाउंड जो है वो socialist jurisprudence giving special importance to taking into accounts of social facts. वो स्पेशल इंपॉर्टेंस किसको देता था? सोशल फैक्ट्स को देता था। मैं एग्जांपल दूं एक छोटा सा, तो पकड़ लो आप एक, ठीक है, आप एक सोसाइटी में रहते हो, हिंदू सोसाइटी में रहते हो, पकड़ लो एक, ठीक है। तो आपके सोसाइटी में एक मंदिर है, मंदिर में ना यार लड़कों का जाना अलाउड नहीं है, बस लड़कियां जा सकते हैं मंदिर में, ठीक है। मंदिर में लड़कों का जाना अलाउड नहीं है, बस लड़कियां और बच्चे जा सकते हैं, लड़कियां और बच्चे जा सकते हैं, लेकिन लड़कों का, अडल्ट हो, उनका जाना अलाउड नहीं है। तो ये केस कर दिया किसी महापुरुष पुरुष ने, पकड़ लो केस कर दिया, और केस गया रॉस्को पाउंड के ऊपर। तो रॉस्को पाउंड कैसे सोचेगा, कैन यू इमेजिन? वो सोशली सोचेगा, वो देखेगा अच्छा भैया सोशली तो देखो ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि देखो यार सोसाइटी में किसी का भला नहीं होगा, ऐसे मंदिर में क्यों नहीं जाने दे रहे हो, ठीक है। पुरुष महिलाएं सब लोग जा सकते हैं, वैसा करके वो एक law लागू कर देगा। सोशली वो सोचेगा कि ये सोसाइटी के लिए सही है कि नहीं। हाँ भैया सोसाइटी के लिए सही होगा, क्योंकि दोनों का भला होगा, महिला पुरुष दोनों का भला होगा, दोनों मंदिर जा सकते हैं, भगवान को प्रार्थना मान सकते हैं, भगवान दोनों को ब्लेस कर सकता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा रॉस्को पाउंड का थिंकिंग। तो वो सोसाइटी के हिसाब से सोचता है, लेकिन बेटा ऑस्टिन जो है ना वो सोसाइटी के हिसाब से नहीं सोचता है, वो सिर्फ ये सोचता है कि बेटा एक कंट्री होगा जो इंडिपेंडेंट होगा, सॉवरेन होगा, ठीक है, और उस कंट्री ने क्या देना है, कमांड देना है, ठीक है। कमांड कैसे देगा? तो उस सॉवरेन नेशन को law लागू करना है। law लागू करना मतलब ही कमांड होता है भैया। कमांड देने के बाद आप अगर माने तो सही, ना माने तो सैंक्शन ठोक देंगे, मतलब पनिशमेंट दे देंगे। ये कौन कहता है? ऑस्टिन। और रॉस्को पाउंड क्या कहता है? रॉस्को पाउंड सोशली सोचता है। रॉस्को पाउंड सोचता है कि सोसाइटी के हिसाब से वो अच्छा होगा कि नहीं, ठीक है। तो दोनों बंदों का मैंने डिफ्रेंशिएट बता दिया आपको अच्छे से, ये आपको याद करना है, ठीक है। थोड़ा टाइम दे रहा हूं मैं, अच्छे से याद कर लो, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो फटाफट आ जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही। मैं इतना क्यों करा रहा हूं पता है ना, क्योंकि ये दोनों जो बंदे हैं ना आपके दिमाग में बैठना चाहिए कौन कैसा है, ठीक है। समझ में आ रहा है? So for today only up to this much, ठीक है ना। Till then thank you so much and happy learning guys.